हेलो नमस्कार, मैं हूं सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं Sports Fact. देखिए, भारतीय टीम का ऐलान हो चुका है। श्रीलंका के खिलाफ होने वाली टेस्ट और टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। इस टीम की कप्तानी Rohit Sharma को सौंपी गई है। मतलब Rohit Sharma अब वनडे और टी ट्वेंटी के बाद टेस्ट की भी कप्तानी संभालते हुए नजर आएंगे। Rohit Sharma पर यह एक बड़ी जिम्मेदारी है, बड़ा भरोसा जताया है BCCI ने। इन सब की घोषणा, इन सब का ऐलान करने के लिए सिलेक्शन कमेटी के chairman Chetan Sharma virtual conference के जरिए मीडिया के साथ जुड़े थे और Chetan Sharma ने एक एक करके सभी मीडिया के सवालों के जवाब दिए, सभी सवाल लिए और पूरी स्क्वाड और ये जो पूरी सीरीज है इसके बारे में जानकारी दी। लेकिन Chetan Sharma press conference के दौरान एक मोमेंट ऐसा आया जब वो भड़क गए, जब उनसे एक मीडिया कर्मी ने, एक संवाददाता ने यह पूछा कि Hardik Pandya क्यों नहीं खेल रहे हैं रणजी में और फिर वो अपनी आईपीएल टीम के लिए यानी कि गुजरात टाइटंस के लिए खेलते नजर आएंगे। अभी भारतीय टीम में नहीं है, वो भारतीय टीम में नहीं खेल रहे और उसके बाद फिर वो आईपीएल के लिए खेलते नजर आएंगे। तो इस जो सवाल का तरीका देख के जो Chetan Sharma है वो कुछ नाराज हो गए। उन्होंने कहा कि ये तो अब आप जाकर उनसे ही पूछिए, मतलब Hardik Pandya से ही पूछिए कि वो क्यों नहीं खेल रहे हैं ranji trophy में अपनी टीम के लिए यानी कि बड़ौदा के लिए, और वो फिर खेलेंगे आईपीएल में। तो इसके बाद लगातार एक एक करके Hardik Pandya को लेकर सवाल करते गए। दो तीन सवाल उनके ऊपर ही जो है दाग दिए गए Chetan Sharma पर, जिसके वजह से वो नाराज होते हुए नजर आए। उनसे पूछा गया कि हार्दिक अभी नहीं खेल रहे हैं, रणजी में नहीं खेल रहे हैं, फिर वो आईपीएल में खेलेंगे और फिर वापस टीम इंडिया में वो खेलते हुए दिखेंगे, आ, ऐसा उनका मानना है जो मीडिया कर्मी है उन्होंने जो पूछा। तो इस पर बिफर कर Chetan Sharma ने कहा कि आप कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा ये डिसाइड मत करिए, ये डिसाइड जो BCCI है और सिलेक्शन कमेटी के पांच मेंबर जिसमें जो Chetan Sharma चेयरमैन है वो खुद आते हैं, ये डिसाइड कर लेगा। जो ये BCCI है वो डिसाइड कर लेगी कि कौन से खिलाड़ी को टीम में जगह दी जाएगी और किन खिलाड़ियों को खिलाया जाएगा। उसके बाद एक बार फिर से उनसे पूछा गया कि Hardik Pandya अपने फॉर्म को लेकर लगातार जूझ रहे हैं और ये एक बड़ा मुद्दा है, तो इसको लेकर Chetan Sharma ने जवाब दिया कि आप इस मुद्दे को छोड़ दीजिए, Hardik Pandya जब अच्छी तरीके से खेलने के लिए स्वस्थ हो जाएंगे, वो फिट हो जाएंगे तो जरूर उनको टीम मौका दिया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने ये भी ऐड किया कि Hardik Pandya का जो कंट्रीब्यूशन है भारतीय टीम के लिए वो आप बिल्कुल मत भूलिए, और जो उन्होंने भारतीय टीम के लिए जो सेवा किया है, जितनी क्रिकेट खेली है, इसको आप जो है नजरअंदाज नहीं कर सकते। तो बिल्कुल इस तरीके से जो है कई सवाल किए गए उन पर Hardik Pandya को लेकर, जिसको लेकर कुछ नाराज नजर आए। जो Chetan Sharma है virtual conference के दौरान भड़क गए और इस तरीके से उन्होंने जवाब दिया। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं, Hardik Pandya जो है काफी समय से जो है अपने इंजरी की वजह से वो कुछ एक दो सालों से भारतीय टीम में गेंदबाजी नहीं कर पा रहे, भारतीय टीम के लिए गेंदबाजी नहीं कर पा रहे हैं। बतौर बल्लेबाज वो जरूर जो है वर्ल्ड कप में टीम में शामिल हुए थे, लेकिन उसमें भी उनको गेंदबाजी करने का मौका दिया गया, लेकिन अच्छी तरीके से वो प्रदर्शन नहीं कर पाए। उसके बाद से वो गायब हैं, मतलब टीम इंडिया में नहीं है और लगातार उनकी जो इंजरी इश्यूज है और जो उनका असमर्थ होना है गेंदबाजी को लेकर, उसको लेकर चर्चाएं बने रहती, खबरें आते रहती है। आपको क्या लगता है कि Hardik Pandya कब ठीक होंगे और गुजरात टाइटंस की जो उनको कप्तानी दी गई है वो किस हद तक के वो निभा पाएंगे और भारतीय टीम में उनकी वापसी को लेकर आपका क्या सोचना है? आप कमेंट बॉक्स में जाकर इस बारे में कमेंट करिए, अपनी राय जरूर दीजिएगा। अगर आपको ये इंफॉर्मेशन, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन दबा दीजिए और चैनल को Subscribe करना नहीं भूलिएगा। Thank you.